नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित और स्वागत करता हूं Operating System की एक प्लेलिस्ट में, जहां हम बात कर रहे हैं अभी Process Synchronization की। और आज इस वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा एक बहुत important problem, dining philosopher problem, जो कि एक पर्टिकुलर, जो हमारी Process Synchronization की क्लासिकल प्रॉब्लम्स होती हैं उसमें एक प्रॉब्लम हमारी डाइनिंग फिलोसोफर भी है। अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो गेट और नेट के लिए to be very honest important है, बट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो बहुत फ्रीक्वेंटली आप यहां से क्वेश्चन एक्सपेक्ट नहीं करते। हालांकि गेट और नेट दोनों में ही यहां से क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे गए हैं। रही बात यूनिवर्सिटी एग्जाम्स की, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, तो बैक टू बैक लाइक एक नहीं तो अगले सेमेस्टर, अगले नहीं तो अगले सेमेस्टर में ये प्रॉब्लम कभी ना कभी पूछी जाती है। अब इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करूंगा डाइनिंग फिलोसोफर प्रॉब्लम आखिर है क्या, Process Synchronization के टॉपिक से इसका क्या लेना देना है, और फिर आने वाले वीडियोस के अंदर हम बात करेंगे कैसे यूजिंग सीमाफोर्स इसको हम सॉल्व करने का अटेम्प्ट करते हैं। अगर कोई सॉल्यूशन अटेम्प्ट करते हैं तो क्या वो सॉल्यूशन वैलिड होगा या उसके अंदर फर्दर कुछ स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट हो सकते हैं, और फिर आने वाले वीडियोस में उन इंप्रूवमेंट्स पर भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर आप मुझसे सारा सिलेबस डेली थ्री आवर्स लाइव पढ़ना चाहते हैं तो गेट कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइब करिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, रेफरल कोड यूज करिए K G Y T ten percent discount के लिए। बाकी सारी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।
तो दोस्तों, किसी भी प्रॉब्लम को अच्छे से सॉल्व करने का जो सबसे पहला स्टेप है वो है कि पहले उसको अच्छे से समझना, और डाइनिंग फिलोसोफर की एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। कभी-कभी ये समझने में बड़ा कंफ्यूजन प्रॉब्लम हो जाता है। तो सबसे पहले कोशिश करता हूँ कि प्रॉब्लम आपको अच्छे से समझाऊं, फिर आगे बात करूंगा। तो पहले स्टेटमेंट देखते हैं क्या है डाइनिंग फिलोसोफर प्रॉब्लम। ये कह रहा है consider five philosophers who spend their life either you know thinking और ईटिंग। ओके, तो यहाँ पर एक सर्कुलर अरेंजमेंट हमें नजर आ रहा है और इस प्रॉब्लम के हिसाब से भी हमने फाइव फिलोसफर्स यहाँ पर माने हैं। But let me tell you, आप कितने भी फिलोसफर्स ले सकते हैं, थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, कितने भी फिलोसफर लीजिए। अरेंजमेंट क्या एक सर्कुलर टेबल है। और मजे की बात क्या है कि अरे ये जो फिलोसफर हैं सिर्फ दो ही काम करते हैं, वो क्या क्या, आइदर दे थिंक और दे ईट। तो या तो वो सोचते हैं, और अगर वो सोचते सोचते थक जाते हैं तो बीच में कुछ समय वेट करते हैं और वो कुछ खाते हैं। ओके, आगे बढ़ता हूँ। The philosopher shares a circular table, uh, surrounded by five chairs, each belong to the one philosopher. तो यहाँ पर अगेन जैसा वो बता रहा है कि सर्कुलर अरेंजमेंट है भाई, पांच फिलोसफर हैं और प्रॉपरली वो अरेंज है, दो ही ऑपरेशन वो कर रहे हैं। अब कहानी इंटरेस्टिंग कैसे बन जाती है, हालांकि इस इमेज में पूरी कहानी नहीं है जो क्वेश्चन में मैं आपको समझाता हूँ। क्वेश्चन कहता है in the centre of the table there is a bowl of rice. तो यहाँ पर इस फिगर के अंदर नहीं है, हम इमेजिन कर लेते हैं कि एक बाउल है, है ना, और उसके अंदर राइस रखे हुए हैं, यानी कि जब इनको भूख लगती है तो ये राइस खाते हैं। ओके, एंड then The table is laid with five single chopsticks. हालांकि यहाँ पे फॉक है तो अलग-अलग राइटर्स अलग-अलग तरीके से प्रॉब्लम को एक्सप्लेन करते हैं। नॉर्मली चॉपस्टिक बोला जाता है, यहाँ पर इस इमेज के अंदर आपको फॉक नजर आ रहे हैं। तो बेसिकली, uh, हर फिलोसफर के पास चॉपस्टिक्स हैं, बट चॉपस्टिक्स क्या है, इंडिविजुअल नहीं है। अब ये प्रॉब्लम देखिए इंटरेस्टिंग कैसे बन जाती है। सबसे पहले बात, uh, if even if we use chopstick, तो किसी भी एक आदमी को कितनी चॉपस्टिक चाहिए खाना खाने के लिए? तो हालांकि आप में से ज़्यादातर लोगों को आइडिया होगा चॉपस्टिक क्या होती है, उससे कैसे खाना खाते हैं। आपने खाना खाया नहीं हो, देखा ज़रूर होगा। Look at this idea. <laughs> तो एक इमेज मैं लेके आया हूँ आपको समझाने के लिए। That is how you know Chinese और जापानीज बहुत सारे कल्चर में चॉपस्टिक्स यूज़ की जाती हैं। हालांकि हमको देख के लगता है कि यार बड़ा, आ, कंफ्यूजिंग, बड़ा अजीब है, कैसे चॉपस्टिक यूज़ करके आप खाना खाएंगे, बट, आ, देख के समझ आ रहा होता है ज़्यादातर ये लोग नूडल्स वगैरह प्रेफर करते हैं या जिस भी तरह का फूड है, इवन राइस भी ये लोग चॉपस्टिक से खा लेते हैं। तो क्वाइट कॉम्प्लेक्स है, बट हाँ ये लोग ऐसा कर पा रहे होते हैं। तो जस्ट आपको समझाने के लिए कि हाँ भाई चॉपस्टिक से खाया जा सकता है। दूसरी बात, how many chopstick you need, तो you can see everybody here has two chopstick. क्या हम लोग भी चॉपस्टिक प्रेफर करते हैं? तो इंडियन चॉपस्टिक क्या हो सकती है? <laughs> तो Indian chopstick, Indian chopstick, now that is what Indian chopstick is. So we don't need a chopstick, hand is sufficient. और इस पे कभी बाद में बात करेंगे कि हाथ से खाना खाना बेटर है या इवन फॉर्क, स्पून या चॉपस्टिक, what ever it is. खैर मैं अपनी प्रॉब्लम में वापस आ जाता हूँ। अब again to give you the idea, दोबारा इस बात को समझ आना चाहिए कि आपको खाना खाने के लिए हर किसी फिलोसफर को दो चॉपस्टिक देनी चाहिए। तो अगर ओवरऑल यहाँ पर टेन फिलोसफर, सॉरी फाइव philosophers हैं, हर एक के पास दो चॉपस्टिक होने चाहिए, तो total how many chopsticks are required? Ten chopsticks are required. But फिर प्रॉब्लम इंटरेस्टिंग कैसे बनता? हर प्रोसेस इंडिपेंडेंट होता, हर फिलोसफर इंडिपेंडेंट होता तो और वो खाना खा लेते, बट हमने इंटरेस्टिंग बना दिया। टोटल फाइव philosophers हैं और चॉपस्टिक भी जो है यहाँ पर हमने फाइव ही रखे हैं। अब इनको आप फॉक मान लीजिए, चॉपस्टिक मान लीजिए, what ever it is. तो इसका मतलब आपको शेयरिंग करनी पड़ेगी, शेयरिंग प्रॉपर तरीके से करनी पड़ेगी, वरना ये प्रॉब्लम अच्छे से हैंडल नहीं हो पाएगी। तो अब पांच फिलोसफर हैं, या तो वो खाते हैं या तो वो सोचते हैं। और जब वो सो-, खाते हैं तो सोचना तो इंडिपेंडेंट प्रोसेस है, किसी का किसी से कोई लेना देना नहीं है। जब वो खाते हैं तो दे नीड टू चॉपस्टिक। अगर मैं नंबरिंग करूं, for example let me से philosopher number zero, number one, number two, number three, number four, और चलिए चॉपस्टिक का भी नंबर कर देता हूं सो that कोई कंफ्यूजन नहीं है। Zero, one and that is two and that is three and that is four. तो मान लीजिए let me से अगर फिलोसफर नंबर वन यानी कि जो रेड कलर में है, अगर उसको खाना है तो कौन कौन से चॉपस्टिक चाहिए? तो देख के समझ आता है उसको चाहिए चॉपस्टिक नंबर वन और उसको चाहिए चॉपस्टिक नंबर टू। बिना दोनों चॉपस्टिक के आप खाना नहीं खा सकते, ये बात क्लियर है। कोई और फिलोसफर ले सकता हूँ। अगर आपको चाहिए फिलोसफर नंबर थ्री, उसको खाना खाना है, उसको चाहिए चॉपस्टिक नंबर थ्री और चॉपस्टिक नंबर फोर, है ना। और, अ, अगेन ये बात जैसे यहाँ पर लिखी हुई है कि बाकी ये कुछ और काम नहीं कर रहे, तो एक का दूसरे से कोई इंटर-, इंटरैक्शन नहीं है।
और वो बात नहीं कर रहा। हालांकि ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, काफ़ी सारे स्टैंडर्ड बुक्स में जब इस प्रॉब्लम को डिफाइन करते हैं तो आ, जो हमारे फिलोसफर्स हैं वो फीमेल हैं, है ना। बट अगर ऐसा है तो फिर ये प्रॉब्लम थोड़ी हाइपोथेटिकल समझ आती है। वो क्यों? हाउ इज इट पॉसिबल कि इतने सारे फिलोसफर या इतने सारे फीमेल्स एक सर्कुलर टेबल शेयर कर रही हैं and they don't talk to each other, या तो वो सोच रहे हैं तो वो खा रहे हैं, तो बड़ी अजीब बात है। खैर, एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है, अगर ये सच में फीमेल्स हैं तो क्या ये चॉपस्टिक शेयर करना प्रेफर करेंगी, है ना? तो हाइजीन इश्यूज भी हो सकते हैं। खैर, जोर अपार्ट, जोक्स अपार्ट, तो अपने को फर्क नहीं पड़ता वेदर they are mail और फीमेल, बट पॉइंट है कि हाँ, हम किस तरह से इस प्रॉब्लम को हैंडल करें। अब देखिए, हमने जो पढ़ा है वो पढ़ा है आर्ट ऑफ क्रिटिकल सेक्शन, है ना। तो हमने समझा कि जब भी कोई प्रोसेस काम करता है तो या तो वो अपने इनिशियल या रिमाइंडर सेक्शन में काम कर रहा होता है जिस जिस टाइम पे उसका किसी दूसरे प्रोसेस से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जिस समय वो क्रिटिकल सेक्शन में काम कर रहा है वहां पर चीज हमारे लिए इंटरेस्टिंग हो जाती है, बिकॉज उस समय वो शेयर्ड रिसोर्स को एक्सेस कर रहा होता है। इस प्रॉब्लम को अगर सही से सॉल्व करना है, है ना, तो पहले ये समझना पड़ेगा कि यहाँ पर क्रिटिकल सेक्शन है क्या। ध्यान से सोचिएगा, क्या ये बाउल ऑफ राइस जो बीच में रखा हुआ है क्रिटिकल सेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है? शायद नहीं। वो क्यों? Because when you say critical section तो हम यार क्लियर कट बोल देते कि एक बार में एक ही प्रोसेस काम करेगा। बट आप मुझे बताओ इस अरेंजमेंट के हिसाब से अगर ये रेड कलर वाला फिलोसफर और let me say this somewhat yellow colour philosopher अगर एक साथ खाना चाहें तो क्या खा सकते हैं? आई थिंक यस, बिकॉज ये आपस में दोनों कोई भी चॉपस्टिक शेयर नहीं कर रहे, तो पैरेलली दो लोग खा सकते हैं और शायद कोई इशू नहीं होगा। इसका मतलब बाउल ऑफ राइस जो है वो क्रिटिकल सेक्शन नहीं है। अगर क्रिटिकल सेक्शन होता तो एक बार में एक ही आदमी उसको हैंडल कर पा रहा होता। तो समझाना ये चाहता हूँ, जब हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, जो थियोरेटिकली हमने जो पढ़ा होता है उसको एग्जैक्टली मैच नहीं करना, अपना दिमाग लगा के सोचना है। अब अगर मैं चॉपस्टिक लूँ, for example take this chopstick for example, क्या ये अपने आप में एक शेयर्ड रिसोर्स है? हाँ, बिकॉज ये जो हमारा चॉपस्टिक है ये इन दोनों फिलोसफर्स के बीच में शेयर्ड है। तो क्या मैं इसको क्रिटिकल सेक्शन मान सकता हूँ? शायद मान सकता हूँ। वो क्यों? बिकॉज मेरे को ध्यान रखना चाहिए कि अगर एक फिलोसफर फिलहाल इसको यूज कर रहा है, खाना खा रहा है, तो दूसरा फिलोसफर उस समय इसको यूज नहीं कर सकता। बट अगर ऐसा है तो मेरे पास यार एक चॉपस्टिक है कि पांच चॉपस्टिक है, तो, तो मेरे पास पांच चॉपस्टिक है। इसका मतलब इस प्रॉब्लम के अंदर five different different critical section है। अब कैसे सॉल्व करेंगे वो अलग बात है, बट यूजिंग सीमाफोर्स इन पांचों चॉपस्टिक पे आपको एक ऑर्डरिंग, एक सिंक्रोनाइजेशन मैकेनिज्म लगाना पड़ेगा सो दैट आपस में कोई क्लैशेस ना हो। आगे बढ़ता हूँ, ये तो जो सिनेरियो लिखा हुआ है, from time to time process philosophers get hungry and try to pick up the chopstick that are closest to her. तो ये बात बताने की जरूरत नहीं कि ऐसा नहीं कि भाई इस फिलोसफर को खाना खाना है तो किसी और का चॉपस्टिक ये पिक कर लेगा। इसके जो दोनों तरफ रखे हुए हैं वही चॉपस्टिक ये पिक करने वाला है। और कैसे पिक करता है? Left chopstick and then right chopstick. तो ये तो सर्कुलर अरेंजमेंट आप कुछ भी चाहे देख सकते हैं, लेफ्ट और राइट, या आपके हिसाब से जो भी आपको लेफ्ट राइट नजर आ रहा है, लेकिन सबका ऑर्डर सेम रहेगा, है ना। अब philosophers may pick only one chopstick at a time and obviously uh, she can't pick the अदर चॉपस्टिक जो ऑलरेडी शायद हो सकता है किसी के पास हो, तो इस केस में फिलोसफर क्या करेगा, वेट करेगा। तो जो स्टैंडर्ड होता है, जो डेडलॉक में हम पढ़ते हैं होल्ड एंड वेट की प्रॉपर्टी, आपको खाना खाने के लिए दोनों चॉपस्टिक चाहिए, अगर एक ही चॉपस्टिक आपके पास है तो आप उसको होल्ड करेंगे और फिर बाकी दूसरे चॉपस्टिक के लिए वेट करेंगे। ये सारी डेफिनेशन पहले से क्लियर कर देना ज़रूरी क्यों है? बिकॉज आप जो भी सॉल्यूशन लिखेंगे आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि जो डेफिनेशन हम क्वेश्चन में बता रहे हैं वो सारा का सारा आ, आप उस क्वेश्चन के अंदर भी फॉलो कर पा रहे हो। तो चलिए अब जरा जल्दी से मैं रिपीट कर देता हूँ कहानी अभी तक क्या समझ आती है। पांच फिलोसफर हैं, हर किसी को खाने के लिए दो चॉपस्टिक चाहिए, बट पूरे टेबल पर टॉपस्टिक चॉपस्टिक भी फाइव है, लॉजिकली टेन होने चाहिए थे। अब आइदर कोई फिलोसफर खा रहा है या तो वो सोच रहा है, और उसको जिस समय चॉपस्टिक चाहिए अपने दोनों तरफ के चॉपस्टिक चाहिए, अगर एक चॉपस्टिक अवेलेबल होगी तो वो उसको होल्ड करेगा और बाकी रिसोर्सेज के लिए दूसरे चॉपस्टिक के लिए वेट करेगा। हमको एक ऐसा सॉल्यूशन लिखना है कि हम इन फिलोसफर्स को इंडिपेंडेंट रखते हुए काइंड ऑफ एक सिंक्रोनाइजेशन मैकेनिज्म लिख सकें। अभी तक जो समझ आता है वो ये है कि शायद यहाँ पर जो क्रिटिकल सेक्शन है वो दोस्तों बाउल ऑफ राइस नहीं है, क्रिटिकल सेक्शन ये हमारे चॉपस्टिक्स हैं जिनको हमको हैंडल करना पड़ेगा। तो इस वीडियो को यहीं रोकूंगा और आप इमेजिन करो, आप सोचो अपने हिसाब से क्या सॉल्यूशन होगा, कैसे हम रिसोर्सेज मानते हुए इसको प्रॉपरली ऐसा सॉल्यूशन लिख सकते हैं। फिर अगली आने वाली वीडियोस में इसके डिटेल सॉल्यूशन पे मैं जाता हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। आने वाली वीडियो में इसके सॉल्यूशन पे बात करता हूँ। Thank you so much.